Hello dear students, welcome to the YouTube channel Deft Education once again. तो स्टूडेंट्स आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे that what is the reservation policy that the BOPI will apply for the admission in the professional course MBBS BDS courses के एडमिशन के लिए, and also we will discuss what is the reservation of different categories. और यहाँ पर हम देखेंगे टोटल सीट्स हमारे पास कितनी हैं, उन सीट्स में से कितनी सीट्स लद्दाख को जाने वाली हैं और हमारे पास सीडब्ल्यूएस की कितनी सीट्स हैं, क्या 50% रिजर्वेशन गर्ल्स का रहने वाला है या नहीं, तमाम चीजें हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। अगर आप चैनल पर नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकॉन को भी प्रेस करें ताकि हमारे आगे आने वाले वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए हम आज इस वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए हमें इतना पता है दैट हमारे पास जो ओपन मेरिट जो है, ओपन मेरिट इसकी रिजर्वेशन जो है that is increased from 50% to 54% इसकी रिजर्वेशन को इंक्रीज कर दिया गया है। मीन्स यहां पर 4% जो है वो, आ, ओपन मेरिट जो है कैटेगरी, ओपन मेरिट के लिए 4% जो है इंक्रीज हुआ है रिजर्वेशन के अंदर। फिर अगर हम बात करें आरबीए कैटेगरी, तो आरबीए कैटेगरी के लिए इस साल जो रिजर्वेशन है that is 10%। इसका मतलब क्या है दैट पहले जो थी वो 20% थी, अब इसको रिड्यूस करके कितना कर दिया गया है 10%। मीन्स यहां पर 10% डिक्रीज हुआ है आरबी के लिए। उसके बाद हमारे पास जो एसटी कैटेगरी है, सा, इस सारी की सारी कंबाइन हो चुकी है, सारी कैटेगरीज कंबाइन हो चुकी हैं और हमारे पास जो है, अ, 10% रिजर्वेशन इन सारी एसटी कैटेगरीज को दिया गया है। वेदर वो पहले एसटीजीबी था या उसके अंदर जो है एसटीओ था, ये सारी कैटेगरीज को कंबाइन करके एसटी के अंदर रखा गया है जिसकी 10% रिजर्वेशन है। उसके बाद अगर हम बात करें जो एससी कैटेगरी होगी इसके लिए हमारे पास 8% रिजर्वेशन है। उसके बाद हमारे पास ओएससी कैटेगरी हो या पीएसपी कैटेगरी हो या एएलसीआईबी कैटेगरी हो, इन तीनों कैटेगरी के लिए 4% रिजर्वेशन जो है वो रखी गई है। 4% रिजर्वेशन इन तीन कैटेगरीज के लिए है। उसके बाद अगर हम देखें, आ, हमारे पास जो एसपी कैटेगरी, एसपी स्पोर्ट्स पर्सन, इनके लिए भी 2% रिजर्वेशन है। और हमारे पास जो सीडीपी कैटेगरी है, सीडीपी, इनके लिए हमारे पास 3% रिजर्वेशन है। और हमारे पास जो जेकेपीएम कैटेगरी है, जेकेपीएम, इसके लिए हमारे पास 1% रिजर्वेशन है। अब हम देखते हैं, देखिए हमें पता है हमारे पास टोटल 1100 सीट्स हैं। कितनी? 1100 जो है एमबीबीएस सीट्स हमारे पास अवेलेबल है। हमारे पास 1100 एमबीबीएस सीट्स, इन 1100 में से हमारे पास जो 100 सीट्स हैं, 100 वो है हमारे पास एसकॉम की। एसकॉम की हमारे पास कितनी सीट्स हैं? 100 सीट्स। और बची हुई जो 1000 सीट्स हैं, ये 1000 सीट्स जो हैं ये क्या है? गवर्नमेंट सीट्स हैं। These are government seats. हमारे पास 1000 सीट्स हैं एमबीबीएस गवर्नमेंट। अब इन 1000 सीट्स के अगर मैं बात करूं, इन 1000 सीट्स में से हमारे पास 100 सीट्स किसकी हैं? 100 सीट्स जो हैं वो ईडब्ल्यूएस की हैं। तो बची हमारे पास कितनी? 900 सीट्स। तो हमारे पास कितनी बचती हैं? 900 एमबीबीएस सीट्स बचती हैं। अब ये जो हमारे पास 900 एमबीबीएस सीट्स हैं, इन 900, देखिए ये 100 तो किस कैटेगरी के लिए गई, ये 100 जो है वो तो हमारे पास अब ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए है, इस पर हमारा राइट नहीं है। लेकिन अगर हम बात करें यहां पर जो 900 सीट्स जो है, 900, इन 900 में से 4%, यानी कि फोर परसेंट ऑफ 900 जो है वो सीट्स जाने वाली हैं किसको, वो जाने वाली हैं लद्दाख को, वो जाने वाली हैं लद्दाख को। तो इसका मतलब ये है फोर परसेंट ऑफ 900 किसको जा रही है, लद्दाख को। मीन्स इसका मतलब ये है दैट 36 सीट्स जो हैं वो किसके लिए हैं, वो हमारे पास लद्दाख के लिए अलग से हैं। कितनी, 36 सीट्स। तो हमारे पास बचती कितनी है, हमारे पास बची 900 माइनस 36, तो हमारे पास जो सीट्स बची हैं वो है हमारे पास 864 सीट्स जो हैं वो हमारे पास बच जाती हैं। ये सीट्स जो हैं, ये सीट्स ये होंगी जम्मू एंड कश्मीर के लिए, ये सीट्स जो हैं अवेलेबल होंगी। अब देखिए यहां पर कुल मिलाकर हमारे पास जो अवेलेबल सीट्स हैं वो 864 हैं और इन 900 सीट्स में से आपके लद्दाख के लिए 36 सीट्स जो हैं वो जा रही हैं। अब देखिए अगर हम देखें 54% ऑफ 864 मीन्स ओपन मेरिट कैटेगरी के लिए कितनी सीट्स हैं, हमारे पास ओपन मेरिट कैटेगरी के लिए 466 सीट्स आ रही हैं। अब इसका मतलब ये है दैट हमारे पास जो ओपन मेरिट बॉयज हैं, ओपन मेरिट बॉयज इनके लिए हमारे पास 233 सीट्स हैं और जो ओपन मेरिट गर्ल्स जो होंगी, ओपन मेरिट गर्ल्स, इनके लिए भी हमारे पास 233 सीट्स जो हैं वो अवेलेबल हैं। इसके बाद हम बात करेंगे आरबीए कैटेगरी के लिए। आरबीए कैटेगरी के लिए 10% रिजर्वेशन है, सीट्स हमारे पास 864 है, तो वहां पर 10% ऑफ 864 जो है वो हमारे पास बन रहे हैं 86 सीट्स। कितनी, 86 सीट्स जो है हमें आरबीए कैटेगरी के लिए हैं। और इनमें आरबीए बॉयज के लिए हमारे पास कितनी सीट्स हो जाएंगी, आरबीए बॉयज के लिए हमारे पास 43 सीट्स हो जाएंगी और गर्ल्स के लिए जो है कितना 43। मीन्स इस साल भी गर्ल्स के लिए क्या रहेगा, 50% रिजर्वेशन रहेगा। इसके बाद हम बात करेंगे एसटी कैटेगरी। एसटी कैटेगरी की बात करें, इसके लिए 10% रिजर्वेशन है और सारी कैटेगरीज कंबाइन हो चुकी हैं। अब 10% अगर हम देखें किसका, 864 का, तो वो बन रहा है एसटी कैटेगरी के लिए हमारे पास बन रही है कितनी, 86 सीट्स। और सेम इज द केस यहां पर भी एसटी कैटेगरीज के लिए जो बॉयज हैं इनकी होंगी 43 सीट्स और जो गर्ल्स हैं उनके लिए भी कितनी हो जाएंगी, 43 सीट्स इनके लिए भी हो जाएंगी। उसके बाद अगर हम बात करें जो ओएससी कैटेगरी होगी, इसके लिए 4% रिजर्वेशन, तो 4% ऑफ 864 की अगर मैं बात करूं तो वो आता है हमारे पास 34 सीट्स। इसका मतलब यह है ओएससी कैटेगरी के लिए 34 सीट्स हैं, जहां पर बॉयज की और गर्ल्स की कितनी हो जाएंगी, यानी कि बॉयज के लिए भी 17 सीट्स होंगी और गर्ल्स के लिए भी 17 सीट्स होंगी ओएससी कैटेगरी के लिए। उसके बाद सेम इज द केस हम पीएसपी कैटेगरी की बात करें या हम एएलसी आईबी कैटेगरी की बात करें, उनके लिए भी 4% रिजर्वेशन है। इसका मतलब यह है पीएसपी के लिए भी कितना हो जाएगा, 4% ऑफ 864, तो वो कितना बनता है, दैट इज 34 हो जाएंगी पीएसपी के लिए। एएलसी आईबी के लिए भी कितनी हो जाएंगी, 34। जहां पर जहां पर हमारे पास बॉयज के लिए और गर्ल्स के लिए फिर ये डिस्ट्रीब्यूट हो जाती हैं 50%, यानी कि 17 जो है वो बॉयज़ के लिए होंगी और 17 जो है वो गर्ल्स के लिए होंगी। उसके बाद हमारे पास जो कैटेगरी है that is CDP category. CDP category की बात करें, रिजर्वेशन डिक्रीज हुई है और वो ही है 3% जो कि पहले 4% थी। मीन्स अगर हम देखें जो 3% ऑफ 864।
है तो वो हमारे पास बन रहे हैं कितनी सीट्स, वो हमारे पास बन रही हैं 26 सीट्स। तो इसका मतलब ये है दैट यहाँ पर अगर मैं बात करूँ बॉयज़ और गर्ल्स की अगर मैं बात करता हूँ तो बॉयज़ की हमारे पास कितनी सीट्स हो जाएंगी, 13 सीट्स, और गर्ल्स के लिए भी कितनी, 13 सीट्स। ये मैं बात कर रहा था सीडीपी कैटेगरी। इसके बाद जो नेक्स्ट कैटेगरी होगी that is the SP category, जिसके लिए 2% रिजर्वेशन है। एंड 2% ऑफ 864 की मैं अगर बात करूं तो हमारे पास कुल मिलाकर स्पोर्ट्स पर्सन जो है उनके लिए हमारे पास 18 सीट्स आती हैं। कितनी, 18 सीट्स। और वहां पर भी अगर मैं एसपी कैटेगरी की बात करूं तो जो बॉयज होंगे, बॉयज इनके लिए हो जाएंगी कितनी, 9 सीट्स, और जो गर्ल्स होंगी इनके लिए भी कितनी सीट्स हो जाएंगी, 9 सीट्स। इसके बाद मैं बात करूं हमारे पास जो नेक्स्ट कैटेगरी होगी that is JKPM. और अगर मैं बात करूं जेकेपीएम कैटेगरी की तो जेकेपीएम की रिजर्वेशन कितनी है, 1%। 1% रिजर्वेशन ऑफ 864, तो ये कुल मिलाकर कुछ 9 सीट्स आ रही हैं जो अप्रॉक्स होकर 10 सीट्स बन जाएंगी किसके लिए, जेकेपीएम के लिए। तो जेकेपीएम में अगर मैं बात करूं जो बॉयज होंगे उनके लिए कितनी सीट्स, 5 सीट्स होंगी, और जो गर्ल्स होंगी उनके लिए कितनी, 5 सीट्स होंगी। तो ये था पूरा का पूरा जो है कंटेंट जो आपने पाया, जिसमें हमने देखा रिजर्वेशन क्या है, सीट मैट्रिक्स। तो ये बात क्लियर होनी चाहिए कि हमारे पास कितनी सीट्स है, उसमें से कितनी लद्दाख को जाएंगी, कितनी एसकॉम की है, कितनी जो है ईडब्ल्यूएस की है। तो ये था ओवरऑल। तो उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आया, और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। चैनल deft Education, ये इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, और आगे भी ऐसी ही वीडियोस जो है मैं आप कर ले, आपके लिए लेकर आऊँगा। Thanks for watching.